प्रधानमंत्री नारींद्रमोदी ने कहा कि किसी भी देश के निर्मान में वहां की कानून अभिरादरी की काफी एहम भूमिका रहती है। प्रधानमंत्री आज नाई दिली में दोदिवसी अंतराश्री अधिवक्ता सम्मेलन के उद्खाटन अवसर पर बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि कानूनी पेशिवरों के अनुभवों ने आजाद भारत की नीव को मजबूत करने का काम किया है। और आज भारत की प्रती विश्व का जो भरोसा बट रहा है। उसमें भारत की नियाईक व्यवस्था की एहम भूमिका है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज यह सम्मेलन एक ऐसे समय में हो रहा है जब भारत कई एतिहासिक निर्नयों का साक्षी बना है। किसी भी देश के निर्मान में वहां की लीगल फेटेंडिटी की बहुत बड़ी भूमिका होती है। भारत में वर्सों से जुडिशरी और बार भारत की नियाय ववस्था के समुरक्षक रहे हैं। हमारी जो विदेशी मेमान यह हैं उनमें एक बात खास तोर पर बताना चाहता हूं। कुछी समय पहले भारत ने अपनी आजादी के 75 साल पूरे किये हैं। और आजादी की इस लड़ाई में लीगल प्रोफेशनल्स की बहुत बड़ी भूमिका रही है। आजादी की लड़ाई में अनेकों वकिलों ने चलती हुई वकालत छोड़ करके राष्ट्रिय आंदोलन का रास्ता चुना था। हमारे पुज राश्पृता मातमा गान्धी हमारे समिधान के मुख्य सहलपी बाबसाबा बेड कर। देश के पहले राष्पती डॉक्ट राजैन्दर अचिए प।ोट और देश के पहले प्रधान – मंत्री पंडिक जवालाल नहरू। देश के पहले ग्रिम मंत्री सर्दार वलब भाई पटेज आजादी के समय देश को दिशा देने वाले लोकमाने तीलक हो भीर सावर करो ऐसे अनेक महान व्यक्तित्व भी वक्की ली थे यहने लीगल प्रोफेशनल्स के अनुभव के ने आजाद भारत की नीव को मजबूत करने का काम किया